नमस्कार, मैं Avinash Ranjan Gupta आप सभी का अपने चैनल पर हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज के इस वीडियो में हम लोग सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की बहुचर्चित कविता नदी के द्वीप का विशेष अध्ययन करने जा रहे हैं। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। यहाँ देखिए, इस कविता से जुड़े कुछ बिंदु दिए गए हैं जिन पर हम एक एक करके विचार करेंगे। सबसे पहले हम लोग आ जाते हैं पहले बिंदु पर, पाठ का उद्देश्य। कविता के माध्यम से प्रतीकों को जान सकेंगे, अर्थात हम लोग प्रतीकों का प्रयोग क्यों करते हैं ये जान सकेंगे। कवि की चिंतन शैली से अवगत हो सकेंगे। कभी-कभी यह महसूस किया गया है कि दूसरे की चिंतन शैली हमारे व्यक्तित्व को सही दिशा और दशा प्रदान करने में अहम भूमिका निभाती है। इसीलिए कवि की चिंतन शैली से भी हम लोग अवगत होंगे और हो सकता है कि लाभान्वित भी हों। कविता का रसास्वादन व कविता की व्याख्या कर सकेंगे। कविता लेखन की नई शैली से अवगत हो सकेंगे, शैली अर्थात स्टाइल। अस्तित्व को बचाए रखने की अहमियत जान सकेंगे। कठिन शब्दों के अर्थ जान सकेंगे तथा अन्य जानकारियों से भी परिचित हो सकेंगे। अब हम लोग बढ़ते हैं अगले बिंदु की तरफ, जो है कवि परिचय। तो यहाँ देखिए, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन का कवि परिचय विस्तार से दिया गया है। मैं आपसे ये निवेदन करूंगा कि आप वीडियो को पॉज करके कवि परिचय श्योर पढ़ लें, ताकि कवि के बारे में आप बहुत सारी जानकारी एकत्रित कर सके। साथ ही साथ इनके साहित्य संसार के बारे में जब आप पढ़ेंगे तो आप पाएंगे कि हिंदी साहित्य को समृद्ध करने के लिए इनका विशेष योगदान रहा है। इन्होंने बहुत सारे रचनाओं से हिंदी साहित्य को समृद्ध किया है और ये सचमुच बड़े ही उम्दा कवि हैं। अब हम लोग बढ़ते हैं अगले बिंदु की तरफ, जो है प्रस्तावना। देखिए, नदी के द्वीप, इसकी प्रस्तावना कुछ इस प्रकार है। अज्ञेय की सर्वश्रेष्ठ कविताओं में से नदी के द्वीप एक है। इस कविता में कवि अज्ञेय नदी को समष्टि अर्थात समूह और द्वीप को व्यष्टि अर्थात उस समूह का सदस्य का प्रतीक मानकर रेखांकित करता है कि संसार में प्रत्येक व्यक्ति का अस्तित्व एवं महत्व है, लघु का, क्षण का महत्व है। व्यक्ति समाज की मात्र इकाई नहीं है, अपितु विशिष्ट इकाई है। कवि नदी के बीच उभरे छोटे-छोटे द्वीपों के माध्यम से अस्तित्ववादी व्यक्ति, व्यक्तिनिष्ठ अहम एवं उनकी निजी अस्मिता के गर्व को व्याख्यायित करता हुआ कहता है कि यह द्वीपों का व्यक्तिनिष्ठ अहम ही है जो उन्हें रेत नहीं होने देता, मिट्टी कंकड़ बनकर जल में बहने नहीं देता, क्योंकि बहना अपने अस्तित्व को भुलाना है, जबकि अस्तित्ववादी व्यक्ति टूट सकता है पर अपने अस्तित्व को दूसरे में विलीन नहीं होने देता। वह अपनी रक्षा के लिए जल रूपी जीवन के थपेड़े खाकर भी स्थिर और अचल रहता है। यह स्थिर रहना ही उसकी घोर जिजीविषा का परिणाम है। प्रस्तुत कविता में कवि ने नदी, द्वीपों और वृहद भूखंड में माँ, पुत्र और पिता का संबंध स्थिर किया है। अर्थात नदी जो है वो माँ है, द्वीप जो है वो पुत्र है और बृहद भूखंड जो है वो पिता है। अब हम लोग बढ़ते हैं अगले बिंदु की तरफ, जो है छवि वर्णन। देखिए, कविता को समझने से पहले हमें ये पिक्टोरियल एक्सप्लेनेशन भी समझ लेना चाहिए। यहाँ देख रहे हैं हम लोग कि बहुत सारे लोग एक जगह बैठ गए हैं और बड़े अच्छे से बातचीत कर रहे हैं, आनंदमग्न है, ऐसा लग रहा है कि सब प्रसन्नचित्त है। तो देखिए, ये जो सोसाइटी है, इस सोसाइटी में मनुष्य जो है वो एक एक इकाई है और हर इकाई की अपनी अपनी वैल्यू है। यही इकाई मिलकर समाज का गठन करती है, अर्थात समाज हमारी माता के समान है। यहाँ देखिए, ये एक विशालकाय पेड़ है, लेकिन अगर ये सोचने लगे कि इस मिट्टी ने मुझे पकड़ रखा है, मैं इस मिट्टी की जकड़ से मुक्त होना चाहता हूँ, मैं स्वतंत्र होना चाहता हूँ, तो उसकी स्थिति कुछ ऐसी हो जाएगी। मिट्टी से अलग होने के बाद जिस प्रकार पेड़ का कोई अस्तित्व शेष नहीं रह जाता, उसी प्रकार मनुष्य समाज से अलग रहने के बाद अपना अस्तित्व खो देता है। यहाँ देखिए, इस नदी में न जाने कितने द्वीप निकल आए हैं और ये प्रत्येक द्वीप मनुष्य है। अगर ये द्वीप नहीं रहेंगे, कंकड़ पत्थर बालू बनकर बह जाएंगे, तो ये अपना अस्तित्व खो देंगे। इसीलिए कहा गया है, ये जो नदी है वो हमारी माँ है, ये द्वीप है उस नदी के पुत्र के समान है और बृहद भूखंड जो हमें साइड साइड में देखने को मिल रहा है वो पिता के समान है। तो इसी को कवि ने अपनी कविता में व्याख्यायित किया है। अब हम लोग आते हैं पंक्तियां एक पर। हम नदी के द्वीप हैं, हम नहीं कहते कि हमको छोड़कर स्रोतस्विनी बह जाए, वह हमें आकार देती है। हमारे कोण, गलियां, अंतरीप, उभार, सैकत कूल, सब गोलाइयां उसकी गढ़ी हैं। माँ है, वह है, इसी से हम बने हैं। देखिए, कुछ कठिन शब्दों के अर्थ, जैसे द्वीप का मतलब टापू, जैसा अभी हम लोगों ने चित्र में देखा, स्रोतस्विनी अर्थात नदी, अंतरीप द्वीप के रूप में उभरा हुआ आकार जिसके तीन ओर जल होता है, सैकत कुल अर्थात रेतीला किनारा, गढ़ी है अर्थात निर्मित हुई है।
अब हम लोग आ जाते हैं प्रसंग पर। देखिए, प्रस्तुत कविता कविवर अज्ञेय विरचित काव्य संकलन हरी घास पर क्षण भर में संकलित नदी के द्वीप प्रतीकात्मक कविता से उद्धृत है। कवि प्रसिद्ध कामशास्त्री फ्रॉयड के मनोविश्लेषणवाद से प्रभावित होकर इस कविता में व्यक्ति की इयत्ता अर्थात उसकी हद, उसकी सीमा या कोरम को स्थापित करते हैं। इसमें नदी समिष्टि अर्थात समूह का सूचक है एवं द्वीप व्यष्टि अर्थात उस समूह के सदस्य के प्रतीक के रूप में उभरा है। अब आते हैं हम लोग व्याख्या की तरफ। देखिए, हम नदी के जल में स्थित छोटे-छोटे द्वीप हैं। हमारा निवास स्थान नदी ही है। हम नहीं कहते, हम नहीं चाहते कि नदी की धारा हमें रीता छोड़कर बह जाए, अर्थात परंपरा हमें छोड़कर आगे निकल जाए। नदी के जल की यह धारा ही हमें आकार देती है, स्वरूप प्रदान करती है। यह परंपरा ही तो हमारे चरित्र का निर्माण करती है, अर्थात यह नदी समिष्टि रूपी माँ ही हमारा निर्माण करती है। हमारे किनारे, गलियां, भीतरी आकार प्रकार की अवस्थिति, उभरा रूप, रेतीले किनारे और हमारे गोल घेरे इसी नदी ने निर्मित किए हैं। इसी ने हमें बनाया, सजाया और संवारा है। यह हमारी माँ है, इसी से हमारा निर्माण हुआ है। जैसे एक माँ अपने रक्त, हड्डियों, मज्जाओं आदि से गर्भस्थ शिशु का रूप निर्माण करती है, वैसे ही यह नदी बहकर आ रहे मिट्टी, कंकड़ और बालू से हमारा निर्माण करती है। इसलिए यह हमारी माँ है। अर्थात समाज ही व्यक्ति के व्यक्तित्व का निर्माण करता है, उसी में रहकर व्यक्तित्व का अस्तित्व है। इसलिए समाज रूपी नदी हमारी माँ है। तो हम लोग ये देख पा रहे हैं इस कविता में कि हम नदी के द्वीप है, अर्थात इस नदी के हम द्वीप है, नदी हमारी माँ है और हम इसमें पलने वाले द्वीप है। नदी समाज है और हम समाज के सदस्य हैं। हम कभी नहीं कहते कि नदी छोड़कर हमें बह जाए, अर्थात नदी से हम अलग हो जाए, क्योंकि नदी ही तो हमें आकार देती है। हमारे कोण, हमारी गलियां, हमारे अंतरीप, उभार, सैकत, कुल, सब गोलाइयाँ उसकी गढ़ी हैं। अर्थात सोसाइटी में जब कोई व्यक्ति रहता है तो उसे कैसा बिहेव करना है, उसे सोसाइटी में कैसे लोगों के साथ समन्वयी संबंध स्थापित करने हैं, दूसरों के दुख में दुखी होना है, दूसरों के खुश में खुशी होना है, मिलजुल कर रहना है, ये सारी बातें समाज सिखाती है। माँ है वह, इसी से हम बने हैं। अब हम लोग बढ़ेंगे विशेष की तरफ। देखिए, यहाँ नदी समष्टि और द्वीप व्यष्टि का प्रतीक है। फ्रॉयड के मनोविश्लेषणवाद के अस्तित्ववाद का संदर्भ निरूपित है। प्रयोगवादी जीवन दर्शन अस्तित्ववाद को आधार भूमि मानता है, यह भी परिलक्षित है। लघु के महत्व पर भी बल है, अर्थात समाज की छोटी छोटी इकाइयां प्रत्येक मनुष्य इंपॉर्टेंट है। समष्टि की नदी में व्यक्ति की स्थिति एक द्वीप सी है, न कि धारा सी, यह कवि बताते हैं। आत्मकथात्मक शैली है। द्वीप एवं नदी के बीच पुत्र एवं माता का संदर्भ जुड़ने से मानवीकरण अलंकार विद्यमान है। तो ये पंक्तियों की विशेषता थी। अब हम लोग बढ़ते हैं पंक्तियां दो की तरफ। किंतु हम हैं द्वीप, हम धारा नहीं है। स्थिर समर्पण है हमारा, हम सदा से द्वीप हैं स्रोतस्विनी के, किंतु हम बहते नहीं हैं, क्योंकि बहना रेत होना है। हम बहेंगे तो रहेंगे ही नहीं, पैर उखड़ेंगे, प्लवन होगा, ढहेंगे, सहेंगे, बह जाएंगे, और फिर हम चूर्ण होकर भी कभी क्या धार बन सकते हैं? रेत बनकर हम सलील को तनिक गंदला ही करेंगे, अनुपयोगी ही बनाएंगे। देखिए, कठिन शब्दों के अर्थ यहाँ दिए गए हैं, देख लीजिए। प्रसंग जो है वो पूर्ववत है, इसीलिए हम लोग इसे छोड़ देते हैं। आ जाते हैं हम लोग सीधे व्याख्या पर। कवि कहते हैं कि लेकिन हम द्वीप हैं, हम धारा नहीं हैं, अर्थात हम बहने या बहती चले जाने वाली धारा नहीं है, हम तो स्थिर है, सुदृढ़ द्वीप है। हम स्वयं में समाज या परंपरा नहीं है, हम तो समाज की इकाई है, यूनिट है, किंतु हम विशिष्ट इकाई है, स्पेशल यूनिट है, क्योंकि समाज के प्रति, नदी के प्रति हमारा स्थिर समर्पण है और हमारे अस्तित्व का भी स्थिर समर्पण है। इसलिए हम बहती जलधारा के, नदी के, परंपरा के द्वीप बने हुए हैं, किंतु हम नदी की जलधारा के साथ बहते नहीं हैं, क्योंकि बहना रेत होना है, अर्थात अपने अस्तित्व को विलीन करना है। अगर हम बह गए तो हमारा अस्तित्व ही खत्म हो जाएगा। हमारा अस्तित्व खत्म होते ही हमारे पैर उखड़ने लगेंगे, हम बह जाएंगे, ढह जाएंगे। अगर हम बह भी गए, हमारा अस्तित्व छिन्न भिन्न भी हो गया, तो क्या हम पानी की धार बनकर बह सकते हैं? नहीं, क्योंकि हम चूर्ण होकर रेत का रूप लेकर अपना वजूद सदा सदा के लिए खो देंगे। रेत बनकर हम पानी को गंदा ही करेंगे, क्योंकि हम पानी नहीं बनेंगे, धार नहीं बनेंगे। इसी कारण हम उस पानी को भी अनुपयोगी बनाएंगे, उसे कोई प्रयोग नहीं करेगा। देखिए, इसे समझने के लिए हम पुनः आते हैं इन पंक्तियों पर। कवि कहते हैं कि मनुष्य जो है इस सोसाइटी का एक एक यूनिट है और सोसाइटी में रहने के दौरान सोसाइटी के कुछ प्रोटोकॉल्स होते हैं, कुछ नियम कानून होते हैं। प्रत्येक मनुष्य को उस प्रोटोकॉल्स को, नियम कानून को जरूर मानना चाहिए, बल्कि अनुशासन में रहना चाहिए, तभी जाकर सोसाइटी समृद्ध रहता है। अगर कोई व्यक्ति उच्छृंखल होता है, अनुशासनहीनता दिखाता है, नियमों का उल्लंघन करता है, तो एक बात तय है कि ये सोसाइटी उसे सोसाइटी में रहने नहीं देगी, उसे ऑस्ट्राइज्ड कर देगी, उसका देश निकाला, समाज निकाला कर देगी और उसके बाद वो व्यक्ति समाज के लिए नासूर बन जाएगा, समाज के लिए कलंक बन जाएगा, समाज के लिए अवांछित चीज़ बन जाएगा जिसे कोई पसंद नहीं करेगा। और ऐसा करने के बाद भी क्या वो व्यक्ति अनुकरणीय होगा? बिल्कुल नहीं। क्या वह समाज के मुख्य स्ट्रीम में आ पाएगा या समाज बन पाएगा? नहीं। इसीलिए समाज में कुछ नियम परंपराएं हैं, उनका पालन हमें अवश्य करना चाहिए। अब हम लोग आ जाते हैं विशेष की तरफ। तो देखिए, कवि का अस्तित्ववादी दर्शन कहता है कि हम द्वीप बेशक बाढ़ के प्रकोप से बह जाए, ढह जाए, किंतु अपने अस्तित्व को नदी के जल में विलीन नहीं होने देंगे, क्योंकि नदी के पानी को गंदला कर अनुपयोगी ही बनाएंगे, अर्थात रेत के रूप में हम अपने अस्तित्व को विद्यमान रखेंगे। नदी समष्टि का, द्वीप व्यष्टि का तथा सलील शब्द व्यक्ति के आंतरिक चेतना का प्रतीक बनकर उभरा है। चेतना का गंदला होना, कलुषित होना उसे अनुपयोगी ही बनाता है। रेत अस्तित्वहीन या शून्य का प्रतीक है। यहाँ अज्ञेय की व्यक्ति स्वातंत्र्य की खोज उनकी कला साधना के मूल में कार्यरत है। उनकी यह खोज अरि ओ करुणा प्रभामय में देखी जा सकती है। अच्छा, अब हम लोग आते हैं अगली पंक्तियों की तरफ। देखिए, भीड़ों में जब जब जिससे आंखें मिलती है वह सहसा दिख जाता है मानव, अंगारे सा भगवान सा अकेला। द्वीप हैं हम या नहीं है साप, यह अपनी नियति है। हम नदी के पुत्र हैं, बैठे नदी की क्रोड़ में, वह बृहद भूखंड से हमको मिलाती है और वह भूखंड अपना पितर है। अब कठिन शब्दों के अर्थ यहाँ देख लीजिए। ये जो है प्रसंग पूर्ववत ही है। हम लोग आ जाते हैं सीधे व्याख्या की तरफ। हम द्वीप हैं, हम किसी के अभिशाप से द्वीप नहीं बने, यह तो हमारे भाग्य की अंतिम परिणति है। अर्थात किसी के साप से हम द्वीप बने हो ऐसी बात नहीं है, यह हमारे भाग्य में ही लिखा था कि हम नदी के बीच में जन्म लेंगे और नदी द्वारा रेत, मिट्टी एवं कंकड़ आदि से हमारी संरचना और पालन पोषण होगा। हम तो नदी के पुत्र हैं, नदी की गोद में बैठे हैं। जिस प्रकार माँ की गोद में शिशु बैठा किलकता है और माँ उसका भरण पोषण करती है, उसे जन्म देने के बाद उसके पिता से मिलवाती है, पिता पुत्र का संबंध स्थापित करती है, उसी प्रकार ये नदी हमारा भरण पोषण करती है और हमारे पिता रूपी विशाल भूखंड से हमें मिलवाती है। अर्थात जैसे पिता और पुत्र में रक्त का संबंध होता है, वैसे ही हमारे और विशाल भूखंड में संबंध है। भूखंड में भी रेत, कंकड़, मिट्टी आदि होते हैं और हमारा निर्माण भी रेत, कंकड़, मिट्टी से ही होता है। अतः ये भूखंड हमारा पिता है, हम इसके पुत्र हैं। अर्थात यह विशाल भूखंड विशाल मानवता है और हम द्वीप एक भूभाग, राष्ट्रीयता, देश एवं समूह के परिचायक हैं। पुनः आते हैं हम लोग पंक्तियों की तरफ। देखिए, भीड़ों में जब जब जिससे आंखें मिलती है वह सहसा दिख जाता है मानव, अंगारे सा भगवान सा अकेला। अर्थात हम लोग देखते हैं कि नदी में बहुत सारे द्वीप है, समाज में भी बहुत सारे लोग हैं, तो जिससे भी हमारी नज़र मिलती है हमें वो मानव दिख जाता है। अर्थात भगवान सा अकेला वो हमें दिख जाता है, भगवान की हम लोग कृति है। और अगर हम लोग समाज में एक मनुष्य के रूप में जन्म लिए हैं तो यह अभिशाप नहीं है, बल्कि यह तो हमारा भाग्य था। हम तो समाज में हैं और समाज के उत्थान में कहीं ना कहीं हम सक्रिय भूमिका अदा करते हैं और ये समाज हमारी माता के समान है। जिस प्रकार बच्चा अपनी माता की गोद में बैठकर अपना भरण पोषण करता है, अपने आप को सुरक्षित महसूस करता है, उसी प्रकार इस सोसाइटी में हम लोग अपने आप को सुरक्षित, अपना भरण पोषण करते हैं। और जिस प्रकार नदी द्वीपों को विस्तृत भूखंड से मिलाती है, उसी प्रकार एक माँ भी तो हमें हमारे पिता से मिलाती है। जिस प्रकार नदी के द्वीप का निर्माण रेत, बालू और कंकड़ से होता है, उसी प्रकार वृहद भूखंडों का निर्माण भी कंकड़, पत्थर और रेत से ही होता है। अर्थात वो हमारा पितर है। अब हम लोग आ जाते हैं विशेष की तरफ। कवि ने नदी, द्वीप, वृहद भूखंड में जो माँ, पुत्र और पिता का संबंध स्थिर किया है, उससे काव्य में भाव विह्वलता आ गई है। प्रस्तुत संपूर्ण काव्यांश में रूपक एवं मानवीकरण अलंकार की छवि दर्शनीय है। भाषा में तत्सम शब्दावली के प्रयोग से लालित्य एवं सौंदर्य आ गया है। विशाल मानवता से संस्कार ग्रहण करने की ओर संकेत किया है। नदी को माँ का रूप मानते हुए संस्कार वाहिनी रूप में उभारा है। अब हम लोग आते हैं अंतिम पंक्तियों की ओर, जो है पंक्तियां चार। नदी तुम बहती चलो भूखंड से जो दाय हमको मिला है मिलता रहा है, मांझती संस्कार देती चलो यदि ऐसा कभी हो, तुम्हारे आह्लाद से या दूसरों के किसी स्वैराचार से, अतिचार से तुम बढ़ो, प्लावन तुम्हारा घरघराता उठे।
यह स्रोतस्वनी ही कर्मनाशा कीर्तिनाशा घोर काल प्रवाहिनी बन जाए तो हमें स्वीकार है, वह भी उसी में रेत होकर फिर छनेंगे, हम जमेंगे, हम कहीं फिर पैर टेकेंगे, कहीं फिर खड़ा होगा नए व्यक्तित्व का आकार। मातः उसे फिर संस्कार तुम देना। देखिए कठिन शब्दों के सरल अर्थ है मांजती अर्थात चमकाती, सुंदर बनाती, संवारती, स्वैराचार अर्थात अनाचार, अभद्र आचरण, अतिचार, अत्याचार, प्लावन मतलब बाढ़, कर्मनाशा उथल पुथल करने वाली, कीर्तिनाशा भयानक बाढ़ के कारण अपयश पाने वाली, काल प्रवाहिनी। ये जो है पूर्ववत ही है, तो इसे हम लोग अभी स्किप करते हैं। आ जाते हैं हम लोग व्याख्या खंड की तरफ। द्वीप नदी को संबोधित करते हुए कहते हैं कि हे नदी रूपी माँ, हे जीवन की गतिशीलता, परंपरा की प्रतीक नदी की धारा, तुम निरंतर बहती रहो। भूखंड से, पिता से, समाज से जो दान दायित्व कर्तव्य हमें मिला है, मिलता रहा है, उसे तुम सुंदर रूप प्रदान करती रहो, संवारती रहो, शुद्ध संस्कारित करती रहो, क्योंकि तुम हमारी माँ हो और माँ संस्कार वाहिनी होती है। अर्थात हमें अपने समाज से, पिता से जो संस्कार मिले हैं उनका तुम शुद्धिकरण करो, उन्हें परिष्कृत करो, परिमार्जित करो। यदि कभी तुम्हारी अपनी ही प्रसन्नता मादकता से या किसी के अन्याय, अत्याचार, उत्पीड़न से तुम अपने आकार को विस्तृत करो, तुम में भयानक बाढ़ आ जाए और बाढ़ के घरघराते वेग से तुम इस विस्तृत क्षेत्र में भयानक तबाही मचाने लगो और तुम्हारा जल प्रवाह कीर्तिनाशा कर्मनाशा का भयंकर प्रवाह बन जाए, तो भी हम तुम्हारे इस प्रलयंकारी भयंकर रूप को स्वीकार कर लेंगे। अर्थात तुम्हारा विनाशकारी ध्वंसकारी बाढ़ रूप भी हमें स्वीकार है। इस बाढ़ में हम बह जाएंगे, हम रेत हो जाएंगे, किंतु मौका मिलते ही हम पानी से छनकर अलग हो जाएंगे और तुम्हारी सतह पर फिर जम जाएंगे। हम कहीं ना कहीं फिर पैर टेकेंगे और उस अज्ञात स्थान पर हमारे व्यक्तित्व का आकार फिर से अस्तित्व में आने लगेगा, अर्थात पुनः आकार लेगा। अतः हमारी मातृ स्वरूपा तुम हमें फिर संस्कार देना, हमारा भरण पोषण करना, हमारे व्यक्तित्व का निर्माण करना। देखिए यहाँ पर कवि कहते हैं कि अगर कुछ ऐसा हो जाए जो भूखंड से हम लोगों को दाय अर्थात हमारे विरासत में जो मिला है उसे आपको क्या करना है, उसे और संस्कार करना है, अर्थात और बेहतर रूप में हम लोगों को देते जाना है। और अगर कोई अत्याचार करता है, स्वैराचार करता है तो तुम में अगर बाढ़ आ जाता है उसका विद्रोह करने के लिए। कहने का अर्थ ये हुआ कि सोसाइटी का उद्देश्य ये होना चाहिए कि सोसाइटी में नित्य परिवर्तन होते रहने चाहिए, लेकिन ये परिवर्तन अच्छा से बेहतर और बेहतर से बेहतरीन की तरफ होना चाहिए। लेकिन अगर सोसाइटी में कभी कुछ उल्टा पुल्टा हो गया तो जिस प्रकार नदी में बाढ़ आती है उसी प्रकार इस सोसाइटी में भी बाढ़ आएगी, कीर्तियों की नाश होगी, कर्मों का नाश होगा, चलेगा, लेकिन सोसाइटी रहना ज़रूरी है। हाँ, हो सकता है कि इसमें व्यक्तियों की जाने जाए, हम जैसे लोगों की जाने जाए, लेकिन फिर भी हम इस सोसाइटी को बचाएंगे, क्योंकि इस सोसाइटी से ही मनुष्य का अस्तित्व जुड़ा हुआ है। और फिर जब नई सभ्यता का आरंभ होगा तो फिर से हमें संस्कार देना। अब हम लोग आ जाते हैं विशेष पर। कवि का घोर अस्तित्ववादी दर्शन यहाँ भी कार्यरत है। द्वीपों का स्थिर रहना अस्तित्ववादी घोर जिजीविषा का ही परिणाम है। कर्मनाशा, कीर्तिनाशा, काल प्रवाहिनी जैसे शब्दों ने कथ्य को जीवंत बना दिया है। तत्सम, तद्भव एवं देशज शब्दों के एक साथ प्रयोग से भाषा प्रवाहमयी, प्रभावशाली और जीवंत हो उठी है। संपूर्ण पद्य में मानवीकरण अलंकार की छवि विद्यमान है। द्वीपों के कथन में अहंकार भाव विद्यमान है, जो कवि की अस्तित्ववादी चेतना का ही परिणाम है। शेखर एक जीवनी की भांति कवि की यहाँ भी व्यक्ति स्वातंत्र्य की खोज है। तो इस तरीके से हम लोगों ने कविता का अध्ययन कर लिया। अब हम लोग आज आते हैं बोध प्रश्नों पर। तो देखिए, ये ज़्यादा नहीं है। कवि नदी के द्वीप में नदी को अपनी माँ क्यों कहते हैं? बड़ा आसान, क्योंकि नदी ने ही बालू, रेत, कंकड़ से द्वीप का निर्माण किया है। जिस प्रकार एक माँ अपनी अस्थियों से, मज्जाओं से, रक्त से बच्चे का निर्माण करती है अपनी कोख में। द्वीप से अलग होकर हम अपना अस्तित्व खो देंगे कैसे? यहाँ द्वीप जो है वो समाज के इकाई का प्रतीक है, अर्थात मनुष्य का प्रतीक है। जब मनुष्य इस समाज से अलग हो जाएगा तो उसकी पहचान ही नहीं रहेगी। आपने देखा होगा जंगल में मोर नाचा, किसने देखा? किसी ने नहीं। लेकिन वही जंगल में जब मनुष्य चला जाएगा तो मनुष्य की मनुष्यता या मनुष्य फिर उस सोसाइटी का हिस्सा ही नहीं रहेगा। इसीलिए द्वीप से अलग होकर हम अपना अस्तित्व खो देंगे। नदी हमें भूखंडों से मिलाती है जो हमारे पूर्वज है। कवि ने ऐसा क्यों कहा है? देखिए, भूखंड जो होते हैं वो विशाल होते हैं, उनका निर्माण भी रेत, बालू, कंकड़ से हुआ है और नदी में जो निर्मित द्वीप हुए हैं उनका भी निर्माण बालू, कंकड़ और पत्थर इन सब से हुआ है। इसीलिए वो हमें हमारे पूर्वजों के समान प्रतीत होते हैं।
स्रोतस्विनी ही कर्मनाशा कीर्तिनाशा घोर काल प्रवाहिनी बन जाए। कविता में ऐसा क्यों कहा है? देखिए, कभी-कभी बड़े परिवर्तन लाने के लिए डिस्ट्रक्शन की आवश्यकता पड़ती है। विनाशकारी कार्य होते हैं, कयामत आती है, प्रलय आते हैं, जलजले आते हैं। अगर सोसाइटी में ऐसा कुछ हो रहा है तो याद रखिए यही सोसाइटी कर्मनाशा बन जाती है, कीर्तिनाशा। एक्चुअली कर्मनाशा एक नदी है, कीर्तिनाशा भी शायद एक नदी है जो काल प्रवाहिनी के भांति नदी में बाढ़ लेकर आती है, लोगों की जानें चली जाती हैं, लेकिन उसके बाद फिर से एक सभ्य समाज की शुरुआत होती है। इस कविता का केंद्रीय भाव अपने शब्दों में लिखिए। तो इस कविता का केंद्रीय भाव वास्तव में यही है कि मनुष्य को समाज के नियमों का पालन करना चाहिए। मनुष्य समाज की एक विशिष्ट इकाई है, उसे इस बात का ध्यान रखना चाहिए। समाज सबसे बड़ा है, समाज से बढ़कर कोई नहीं है। हम लोग समाज के नियम के अधीन रहे, अनुशासन में रहे, समाज को अच्छे से बेहतर और बेहतर को बेहतरीन बनाने के लिए सदा प्रयासरत रहे। यही इस कविता का केंद्रीय भाव है। तो इस तरीके से हम लोग कविता के समापन पर पहुंच गए हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा ये वीडियो ज़रूर अच्छा और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। हम पुनः मिलेंगे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।